Hello everyone, last video में हमने प्रक्षेप्य का टी समय बाद किसी प्रक्षेप्य का वेग कितना होगा और उसकी वेग की दिशा कितनी होगी या उसकी चाल कितनी होगी वो हमने फाइंड किया था। और उसमें हमारे पास अभी जो है तीन फॉर्मूलाज हैं जो हैं कि एक प्रक्षेप्य जब हम किसी थीटा एंगल पर, थीटा कोण पर और वी प्रारंभिक वी नोट प्रारंभिक वेग से फेंकते हैं तो कितने समय बाद ये यहाँ जाकर गिरता है, यानी कि कितने समय तक ये हवा में रहता है, वो ज्ञात करना है हमें। अगर हमें ये निकालना है तो हम यहाँ ये देख सकते हैं कि इसे यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना समय लगता है, और अगर हम समय निकाल लेते हैं यहाँ तक का तो जितना समय इसे यहाँ से यहाँ पहुँचने में लगा होगा उतना ही समय यहाँ से यहाँ पहुँचने में लगेगा, तो उसका हम फाइंड कर सकते हैं। तो फिलहाल हेडिंग हम यहाँ पर लिख देते हैं उड्डयन काल। उड्डयन काल अगर देखें, आ, माना अधिकतम ऊंचाई यानी कि ए बिंदु तक, ए बिंदु तक पहुंचने में में टी समय, टी एम लिख देते हैं इसे हम, टी एम समय लगता है, माना टी एम समय लगता है। इस टी एम को अगर फाइंड करें, क्योंकि अगर हम हमें ये समय निकालना है तो उड्डयन काल जो होगा इसका वाई डायरेक्शन में होगा, और वाई डायरेक्शन में हमें अब वाई डायरेक्शन की इक्वेशन लिखें अगर हम वी इस इक्वेशन से देखें, वी वाई, वी वाई बराबर वी नोट प्लस, क्योंकि वी वाई तो यहाँ हो गया, वी नोट वाई लिखेंगे वाई डायरेक्शन में जो पहला वेग था, और V Y plus A Y T. अब वी वाई कितना है, इस पॉइंट पर जीरो है, तो zero is equal to V naught Y, V naught Y का हमें पता ही है, V naught sine, V naught sine theta naught होता है, और ए वाई, वाई डायरेक्शन में हमारे पास त्वरण कितना होता है, माइनस के जी, माइनस जी, और जो समय यहाँ तक हमें पहुँचने में लगा, ये इक्वेशन है से ऐसा लिख देते हैं हम, टी यहाँ तक ए तक पहुँचने में समय कितना हमने माना है, टी एम, और अगर इसे लिखें जी टी एम Is equal to V naught sine theta naught, और T M is equal to हो जाएगा हमारा V naught sine theta naught upon में जी। और चूंकि हमें पूरा उड्डयन काल निकालना है तो उड्डयन काल काल इसे हम एनसीईआरटी में भी टी एफ लिख रखा, time of flight. T M जो होगा two into T small M, और इससे दुगना होगा two V naught sine theta naught upon में जी, तो टी एफ। तो उड्डयन काल हमारे पास जो निकलेगा वो इस फॉर्मूले से लिखा है, ये होगा। और अगर हम इसे दूसरी फॉर्म में लिखना चाहें, मतलब अगर मतलब ये आप समझ सकते हैं, मतलब इसे ऐसा भी लिख सकते हैं हम, अगर यहाँ we note का वैल्यू ना लिखें तो वी ज़ीरो वाई, यानी कि वाई डायरेक्शन में ये जो है यहाँ पर, अर्थात ये टी एफ जो है two upon G into V zero Y, Y direction के वेलोसिटी का, सॉरी वाई वाई दिशा में जो वेग होगा उसका प्रारंभिक वेग जो होगा उसका दो, दो बटे जी गुना होगा। मतलब इस तरीके से भी लिखा मिल सकता है आपको कहीं है। मतलब कहने का ये है कि यहाँ पर we note Y का वैल्यू ये है या ये है, एक ही बात है। तो उड्डयन काल हम इस प्रकार निकालते हैं। तीस दूसरा होता है इसमें कि ये अधिकतम ऊंचाई कितनी होगी, प्रक्षेप्य की अधिकतम ऊंचाई। तो यहाँ पे लिखते हैं कि अधिकतम ऊंचाई, अगर हमें अधिकतम ऊंचाई ज्ञात करनी है, इसे हम मान लेते हैं कि ये जो हाइट मानी हुई है इन्होंने, ये वाली, इसका नाम हम दे देते हैं एच एम। कुछ बुकों में कैपिटल एच भी लिखी जाती है, एनसीईआरटी के सिंबल हैं एच एम, तो ये एच एम। अगर ये हाइट निकालनी है और इस डायरेक्शन में है तो आप यहाँ पर इक्वेशन लगा सकते हैं, समीकरण, गति का समीकरण V naught V Y is equal to V naught Y, sorry इससे तो नहीं निकलेगा ये, क्योंकि हमें हाइट निकालनी है ना, हाँ निकल जाएगा, ये थर्ड लगा देते हैं, चलो V square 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 plus Two A Y S, S कहें या इसे हम अभी हम एच लिख लेते हैं थर्ड इक्वेशन में। तो वी नॉट वाई इस पॉइंट पर ए पर कितना होगा, zero. V zero Y, V zero Y हमारा, वी जीरो वाई है V naught sine theta naught, V naught square sine square theta naught plus यहाँ पर माइनस टू ए वाई कितना होता है, वाई डायरेक्शन में माइनस जी है, अभी ये बार बार यूज कर रहे हैं, और एच इस हाइट को हमने मानना है एच एम, और अगर यहाँ से एच एम लिखूँ मैं, एच एम जो हो जाएगा V naught square sine square theta naught upon में टू जी। तो कुछ इस प्रकार से ये फॉर्मूला हमारे पास अधिकतम ऊंचाई का होगा। या फिर इसे ये भी लिख सकते हैं वी नॉट स्क्वायर अपॉन में टू जी, सॉरी एक वी को इसे हम one upon two G, one upon two G और वी नॉट साइन नॉट क्या है, वी जीरो वाई, इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं इंटू वी जीरो वाई का होल स्क्वायर। यानी कि अगर हमें उसकी हाइट निकालनी है तो वन अपॉन टू जी से मल्टीप्लाई कर दें उसके वाई डायरेक्शन का जो प्रारंभिक वेग है, वाई दिशा का जो प्रारंभिक वेग है उसके स्क्वायर के साथ। मतलब H M is equal to ये लिखा मिले या ये मिले। अब इसमें तीसरा बचता है हमारे पास ये वाली डिस्टेंस, इसे हम बोलते हैं परास, इसे हम बोलते हैं परास। अगर हमें ये परास निकालनी है तो उसके लिए हमें कौन सी गति देखनी पड़ेगी, एक्स दिशा की। तो परास लिख देते हैं हेडिंग में, और परास को हम लिखते हैं range यानी कि आर। तो इसके लिए हम एक्स डायरेक्शन में देखते हैं, एक्स दिशा में समीकरण ये लिख लेते हैं, x is equal to, हम इसमें गति की दूसरी समीकरण यूज कर लें, x is equal to V naught plus half A x T square. अभी यहाँ टी नहीं होगा क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में समय तो उसे ये लगाया और इसे हमने लिख रखा है टी एफ। चलो अभी तो समीकरण लिखी है, अभी इसमें वैल्यू पुट करते हैं। इसे हम एक्स को क्या मानते हैं, इसे लिखते हैं हम आर, ये हमें आर फाइंड करना है, ठीक।
range परास मैंने यहाँ पे लिख दिया, मैं यहाँ पे नहीं लिख पा रहा हूँ। हाँ, ये ये जो पूरी डिस्टेंस है इसे हम क्या बोलेंगे, आर बोलेंगे। तो R V naught T, V naught T, V naught sorry V naught T, V naught X, V zero X T लिखा जाएगा यहाँ, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में ये हो जाएगा V naught cos theta naught, और टी की जगह कितना आएगा, T F time of flight plus half. इस डायरेक्शन में त्वरण कुछ नहीं होता तो मैं इसे थोड़ा ऐसे लिख देता हूँ, क्योंकि ए एक्स जो है इस डायरेक्शन में नहीं है, एक्स, एक्स दिशा में नहीं है, तो वो जब यहाँ पर हम जीरो पुट करेंगे तो पूरा जीरो हो जाएगा। और यहाँ से अगर हम टी एफ का वैल्यू रख दें तो R is equal to V naught cos theta naught, और टी एफ जो है हमारे पास है two V naught sine theta naught, two V naught sine theta naught upon, इसका वैल्यू है हमारे पास अपॉन में जी, तो अपॉन में जी। एक लाइन यहाँ लिखते हैं R is equal to two, या we note पहले लिख लेते हैं, V naught square, V naught V naught V naught, और इसे लिखते हैं टू कॉस थीटा नोट, या साइन थीटा लिख लेते हैं पहले, sine theta naught into cos theta naught upon में जी। चूँकि वहाँ जगह नहीं है तो इस बात को मैं यहाँ लिख देता हूँ। तो आर जो हो जाएगा, अगर हम फिलहाल इस, इसे देखें, अगर हम एक, चलो यही लिख देते हैं, तो R is equal to V naught square, और ये जो फॉर्मूला है two sine theta naught cos theta naught sine two theta naught का है, साइन टू थीटा का formula two theta naught upon में जी। तो इस प्रकार से हम range को यानी कि परास को इसकी फाइंड कर सकते हैं। आप ये फॉर्मूले याद करें, और अगर नहीं भी याद करते हैं, अगर आपको इस गति को पूरा पहला वीडियो आपने देखा है, किस दिशा में क्या है, किस दिशा में कितना त्वरण है, किस दिशा में वेग है, एक्स दिशा में कितना वेग है, वाई दिशा में कितना वेग है, ये सब चीज़ें अगर आप पिछले लेक्चर्स देखे हैं तो इसमें आपको ये ये सब याद करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बस फॉर्मूला अगर कोई न्यूमेरिकल आता है तो बहुत ज़्यादा जल्दी से हम इसे फॉर्मूले को यूज़ कर लेते हैं, और ज़रूरी नहीं कि हम फॉर्मूले से ही सॉल्व करें। हम जिस तरीके से हम यहाँ पर ये फाइंड कर रहे हैं उसी तरह हम टाइम टाइम भी फाइंड कर सकते हैं, लेकिन न्यूमेरिकल्स के लिए फॉर्मूले हम याद कर लेते हैं। तो जैसे हमने इस फॉर्मूले को इस फॉर्म में लिखा था, इस फॉर्मूले को इस फॉर्म में अगर इसे भी लिखना चाहें तो यहाँ लिख देता हूँ मैं, आर इज इक्वल टू, देखो ये तो फाइनल हो गया। अगर मैं y की फॉर्म में लिखना चाहूँ तो we note कोस, ये हमारे पास है we zero x और v naught sine v zero y और टू अपॉन जी, तो two upon g into v zero x into v zero y, क्योंकि ये एक्स डायरेक्शन में है और ये वाई डायरेक्शन में है, तो ये आर इस फॉर्म में भी हो सकता है आपका। तो फिलहाल हमारे पास उड्डयन काल, प्रक्षेप्य की अधिकतम ऊंचाई और परास, इनके तीन फॉर्मूले हैं। तो फिलहाल आप इतना देखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।